इंग्लिश ग्रामर में ऐसे कुछ वर्ड्स बताएंगे जिसका प्रोनाउंसिएशन हम गलत करते हैं। चलिए उन्हीं वर्डों को स्टार्ट करते हैं। हमारा है कॉमनली। कॉमनली का मीन्स होता है सामान्यतः। मिस प्रोनाउंस, प्रोनाउंस का मीन्स होता है उच्चारण करना और मिस प्रोनाउंस का मीन्स होता है गलत उच्चारण करना। और इंग्लिश का मीन्स होता है अंग्रेजी, वर्ड्स का मीन्स होता है शब्दों, मतलब साधारणतः सामान्यतः मिस गलत उच्चारण होने वाले अंग्रेजी शब्द। चलिए हम उन्हीं वर्डों को देखते हैं। पहला हमारा वर्ड है प्रोनाउंस, प्रोनाउंसिएशन। नो, इसको प्रोनाउंसिएशन नहीं बोलते हैं बल्कि इसको बोलते हैं प्रोनाउन, प्रोनाउंसिएशन। इसको क्या बोलते हैं? प्रोनाउंसिएशन, जिसका मीन्स होता है उच्चारण करना। जिसका मीन्स क्या होता है? उच्चारण करना। उसके बाद हमारा नेक्स्ट वर्ड है एग्जाम। नहीं, इसको एग्जाम नहीं बोलते हैं बल्कि बोलते हैं एग्जाम। एग्जाम बोलते हैं, जिसका मीन्स होता है परीक्षा या इम्तिहान बोलते हैं। ये हमारा होता है एग्जाम। उसके बाद हमारा नेक्स्ट वर्ड है एक्स्ट्रा। नो, इसको एक्स्ट्रा बोलते हैं। एक्स्ट्रा आप कभी भी प्रोनाउंस नहीं करेंगे बल्कि इसका प्रोनाउंसिएशन होता है एक्स्ट्रा, जिसका मीन्स होता है अतिरिक्त या अधिक या अलावा। उसके बाद होता है इंटर। नो, इसको इंटर नहीं पढ़ते हैं बल्कि एंटर पढ़ते हैं, जिसका मीन्स होता है प्रवेश। तो आज से आपको इंटर नहीं बोलना है बल्कि इसको क्या बोलना है? एंटर। उसके बाद हमारा आता है नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड है एक्सेट्रा। नो, इसको एक्सेट्रा नहीं बोलते हैं बल्कि इसको बोलते हैं एट सेट्रा। एट बोल दीजिए, उसके बाद सेट्रा, इसका मीन्स होता है इत्यादि या आदि। उसके बाद इसको शॉर्ट फॉर्म में ई टी सी राइट करते हैं। और यहाँ पर आपको ये ध्यान देना है कि सी के बाद भी ई, टी के बाद ही भी ई लगाते हैं, जिसका मीन्स होता है इत्यादि या आदि। उसके बाद हमारा नेक्स्ट वर्ड आता है इंड। नो, इसको इंड नहीं पढ़ते हैं बल्कि एंड बोलते हैं, जिसका मीन्स होता है अंत या समाप्त। उसके बाद हमारा नेक्स्ट वर्ड होता है ओनली। नो, इसको ओनली नहीं पढ़ते हैं बल्कि ओनली पढ़ते हैं, जिसका मीन्स होता है केवल। उसके बाद हमारा नेक्स्ट वर्ड आता है, नेक्स्ट वर्ड हमारा है वेजिटेबल। नो, इसको वेजिटेबल नहीं पढ़ते हैं बल्कि वेजिटेबल, वेज बोल दीजिए, उसके बाद टेबल, जिसका मीन्स होता है सब्जियां। उसके बाद हमारा होता है आलमंड। नो, इसको आलमंड नहीं पढ़ते बल्कि आमंड, इसमें एल साइलेंट होता है और इसका हिंदी मीनिंग होता है बादाम। तो इसको आज से आप आलमंड नहीं पढ़ेंगे बल्कि इसको पढ़ेंगे आमंड, जिसका मीन्स होता है बादाम। उसके बाद हमारा नेक्स्ट वर्ड है ज्वेलरी। नो, ये ज्वेलरी नहीं है बल्कि ज्वेलरी है, जिसका मीन्स होता है गहना या फिर आभूषण।
उसके बाद हमारा नेक्स्ट वर्ड है एंड। नो, इसको एंड नहीं पढ़ते बल्कि एंड। एंड का मीन्स होता है अंत या समाप्त। ये हमारा है एंड। एंड और एंड में अंतर होता है। ए बोलते हैं तो कम समय लेता है, लेकिन जब आई बोलते हैं तो ज़्यादा समय लेता है। तो ये हमारा है एंड, ये हमारा है एंड। तो इसका सही प्रोनाउंसिएशन क्या है? एंड, जिसका मीन्स होता है और। उसके बाद हमारा नेक्स्ट वर्ड है अगेन। नो, ये अगेन नहीं है बल्कि अगेन है। अगेन नहीं बोलेंगे बल्कि आपको क्या बोलना है? अगेन। अगेन का मीन्स होता है, अगेन का मीन्स क्या होता है? फिर या दोबारा। उसके बाद हमारा नेक्स्ट वर्ड आता है शोर। नो, इसको शोर नहीं पढ़ते बल्कि शावर, जिसका मीन्स होता है खट्टा। इसको क्या पढ़ते हैं? शावर, और जिसका मीन्स होता है खट्टा। उसके बाद हमारा नेक्स्ट वर्ड है होटल। नो, ये होटल नहीं है बल्कि होटल है। क्या है? होटल, भोजन करने का कमरा। उसके बाद नेक्स्ट वर्ड है प्लम्बर। ये प्लम्बर नहीं है बल्कि प्लमर। क्या है हमारा? प्लमर। इसमें बी साइलेंट है, मतलब मूक है, जिसका वो प्रोनाउंसिएशन हम नहीं करते हैं। तो प्लम्बर का मीन्स ये होता है जो नल को ठीक करता है, ठीक। उसके बाद हमारा नेक्स्ट वर्ड है वेयर। इसको वेयर नहीं पढ़ते हैं बल्कि वर पढ़ते हैं, जिसका मीन्स होता है था, थे, थी। उसके बाद हमारा नेक्स्ट वर्ड है ग्रामर। नो, इसको ग्रामर नहीं बोलते हैं बल्कि ग्रामर बोलते हैं, जिसका मीन्स होता है व्याकरण। तो ये हमारे कुछ वर्ड्स थे जो मैंने आपको इसका सही प्रोनाउंसिएशन बताया। आगे की वीडियो में हम ऐसे ही वर्ड्स लाएंगे जिनका सही उच्चारण करना हम आपको सिखाएंगे। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे को चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन को कर दीजिए हिट, ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच सके।